नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वक्त हो गया है kahani kursi का। कश्मीर से धारा 370 हटने के बाद आज पहली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी श्रीनगर पहुंचे हैं। प्रधानमंत्री मोदी के स्वागत के लिए मानो पूरा जम्मू कश्मीर उमड़ पड़ा है। कश्मीर की धरती से कश्मीर के लोगों को प्रधानमंत्री मोदी का संदेश आज पूरी दुनिया के लिए है। बख्शी स्टेडियम में प्रधानमंत्री मोदी का संबोधन है। जम्मू कश्मीर को आज प्रधानमंत्री मोदी की ओर से 6400 करोड़ रुपए की सौगात मिली है। आज श्रीनगर की तस्वीर देखकर दुनिया ये समझ गई है कि धारा 370 हटना क्यों जरूरी था। 370 हटने के बाद घाटी कितनी बदली है। जहां पहले किसी भी बड़े नेता के आने पर कर्फ्यू फलक जाता था, वहीं आज मोदी के आने पर 2 लाख से ज्यादा कश्मीरी उन्हें सुनने के लिए पहुंचे हैं। ये बदले हुए कश्मीर की तस्वीर है। लोगों का साफ कहना है कि बदले हुए कश्मीर में अब पत्थरबाजी, बंदूकें और दहशत नहीं है, बल्कि शांति है, विकास है, भाईचारा है। ऐसा माहौल है इस नए कश्मीर का। artical 370 हट जाने के बाद ये कश्मीर की एक नई तस्वीर है। हम करेंगे इस पर विस्तार से चर्चा आपसे थोड़ी देर में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मंच से जनता को संबोधित करने जा रहे हैं। तीन बेहद खास मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। हर्षवर्धन त्रिपाठी जी हमारे साथ हैं, राहुल महाजन जी हमारे साथ हैं, समीर चौगांवकर जी भी हमारे साथ हैं। और इस वक्त जो तस्वीर, इस वक्त जो तस्वीर कश्मीर से पूरी दुनिया देख रही है, जो पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान भी देख रहा है कि कश्मीर कैसे विकास कर रहा है, कैसे खुशहाली वहां पर आ रही है, कैसे डर और दहशत वाला जो कश्मीर था अब वो पुरानी बात हो गई है। विकसित भारत, विकसित जम्मू कश्मीर को किस तरीके से बीजेपी आगे बढ़ा रही है, उसे लेकर बाकायदा उन्होंने एक वीडियो पोस्ट किया है। पहले वो तस्वीरें आपको दिखा देती हूँ।
2012 में आपने लाल चौक देखा होगा कैसा था, तब इधर के चीफ मिनिस्टर कौन लोग थे उनसे यह पूछो। 12 के बाद जब से भारतीय जनता पार्टी सरकार बनी 2014 के बाद यहाँ पे अमन हो गया, हर एक बंदा। पहले हम हिंदुस्तान का झंडा नहीं उठा पा रहे थे, अब तो यहाँ पे कमल भी खिल गया।
से हमारा नरेंद्र मोदी जी वजीर आजम आए हैं, उन सब लोगों की जो सोच है वो चेंज हो गई। आज कोई पत्थरबाज नहीं, आज कोई कश्मीर में मिलिटेंट नहीं बढ़ता, आज सब जवान तरक्की के पीछे हैं। हम चाहते हैं कि जो हमारा वजीर आजम हिंद है नरेंद्र मोदी जी, इसकी सरकार बार बार हिंदुस्तान में आए।
अब कहीं गोली नहीं चलती है, कहीं पथराव नहीं होता है, कहीं टेररिज्म का नाम ही नहीं है। अब तो विकास ही विकास है, खुशहाली ही खुशहाली है।
कश्मीर में 370 हटने के बाद उसके बाद पत्थरबाजी नहीं हो रही है, कोई हड़ताल नहीं हो रही है, शांति से लोग जी रहे हैं और शांति से काम कर रहे हैं और अच्छा खासा बिल्कुल बहुत अच्छा माहौल है।
लोकल लेवल पे लोग क्या कहते हैं?
लोकल लेवल पे तो लोग आप खुद, आप खुद देख सकते हैं, ये देख लें आसपास थोड़ा कैमरा घुमा के देख लें कि लोगों का अगर लोकल लेवल पे लोग आज की बार 400 पार।
देखिए, राजनीति के विश्लेषक हमेशा ये कहते हैं कि लोकतंत्र में जवाब जो है वो जनता ही देती है, और ये तो जनता बोल रही है, ये जनता है जो सच्चाई वो देख रही है वही वो बोल रही है। कहीं कोई दहशत नहीं है, कहीं कोई बंदूकबाजी नहीं है। युवा नौकरी चाहता है, जो बच्चे हैं वो शिक्षा चाहते हैं, जो व्यापारी है वो चाहता है कि उसकी दुकानें रात को भी गुलजार हो। और आज कश्मीर की वही स्थिति है। ये बदलते हुए कश्मीर की तस्वीर है। टूरिज्म सेक्टर विकास कर रहा है, फिर से कश्मीर की रौनक लौट आई है। थोड़ी देर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब जनता को संबोधित करेंगे, हम आपको लिए चलेंगे बख्शी स्टेडियम में। लेकिन हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, ये वो कश्मीर है जिसका वादा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था, क्या वो वादा पूरा होता दिखाई दे रहा है इन तस्वीरों में?
देखिए, वहां से जो कुछ सामने दिख रहा है ये अद्भुत है, आश्चर्यजनक है। लेकिन मैं बहुत आश्चर्यचकित इसलिए नहीं होता कि जब ये 5 अगस्त 2019 को ये हटा था तो 10-11 सितंबर को हम वहाँ थे और 10 सितंबर को शेरे कश्मीर विश्वविद्यालय की छात्राओं से हम लोग मिले थे, कुछ पत्रकार हम लोग गए थे। तो उन्होंने एक बात कही, उन्होंने कहा भैया हमारा नेट चला दो, बाकी अब्दुल्ला मुफ्ती को चौराहे पर लटका दो, हमसे कोई लेना देना नहीं। मतलब ये एक सेंटिमेंट है, वहां के लोगों का गुस्सा है कि इतने वर्षों तक जिन 1 2 3 परिवारों को हमने माना कि ये हमारी नुमाइंदगी करेंगे दिल्ली जाकर, उन्होंने दिल्ली से सिर्फ अपने हिस्से की खुशहाली, अपने हिस्से की सुविधा, अपने हिस्से की, और जमहूरियत भी, भी सिर्फ उन्हीं के हिस्से की। और इसीलिए जब कोई कहता है कि जमहूरियत और कश्मीरियत जिसको अटल बिहारी वाजपेयी कहते थे, तो नरेंद्र मोदी ने उसमें एक शब्द जोड़ा कि जमहूरियत और कश्मीरियत तो होगी, लेकिन अगर यहां की आवाम को गोली लगती रहेगी, यहां का बच्चा आतंकवादी बनता रहेगा, यहां के लोगों को अवसर नहीं मिलेंगे, उनके सेब बाहर समय से नहीं जा सकेंगे, वो सड़ जाएंगे, उनकी कीमत नहीं मिलेगी, यहां के बच्चे दूसरे देश के दूसरे हिस्से की तरह उसी तरह से अधिकार संपन्न नहीं होंगे, फुटबॉल नहीं खेल सकते, पिक्चर नहीं देख सकते, मॉल में नहीं जा सकते, तो फिर कोई कश्मीरियत जमहूरियत काम नहीं करेगी। वो एक तय किया हुआ जो योजनाबद्ध तरीके से एक एक करके लागू किया गया, आज 5 अगस्त 2019 से हम आज जब मार्च 2024 में तस्वीर देख रहे हैं तो वो एक पूरी सीरीज ऑफ इवेंट्स है जो बता रहा है कि कैसे वहां के लोगों के दिल की आवाज एक प्रधानमंत्री ने सुनी, सिर्फ कागजी रस्म अदायगी नहीं की। यही वजह है कि बख्शी स्टेडियम के बाहर किसी को लाइन में लगाना नहीं पड़ रहा है, कोई सेना के लोग उनको लेकर नहीं आ रहे हैं, ये वहां के लोग हैं जो कह रहे हैं कि हमारे जीवन में खुशहाली आई हुई है।
हम्म। राहुल जी, अभी कुछ दिन पहले यहीं दिल्ली में आ, मेरी ताहिरा गुल एक मोहतरमा है, वो श्रीनगर की ही रहने वाली है और वो एजुकेशनिस्ट है, कोचिंग सेंटर चलाती है और उनके हस्बैंड जो है वो डॉक्टर है।
वो ये कह रही थी कि 90 के दशक की जो पूरी पीढ़ी थी वो तो दरअसल बर्बाद हो गई, क्योंकि इतना आतंक, इतनी दहशतगर्दी, इतनी, इतना अनरेस्ट वहां के लोगों ने देखा। लेकिन अब 370 हट जाने के बाद वो अपने बच्चों का भविष्य कश्मीर के अंदर देख रही हैं, जो वो पहले नहीं देख सकती थी।
देखिए, मैंने तो कश्मीर बहुत बार कवर किया है, बहुत गया हूँ वहाँ पर। तो वहाँ पे जिस तरह का माहौल था, जो आप जो टाइम पीरियड बता रहे हैं उससे पहले भी और उस वहाँ भी, बहुत ही मतलब मुश्किल माहौल होता था कि आपको हर थोड़ी देर बाद फ्रिस्क किया जाता था, आपको रोका जाता था, बैरियर्स होते थे, सेना लगी हुई होती थी, बहुत डिफरेंट था। अब 370 के बाद अगर मैं आपको हटने के बाद का माहौल बताऊं, देखिए 2004 चार से 2014 की अगर आप बात करें तो लगभग 7,217 टेररिस्ट इवेंट्स हुए थे और अगर आप 2014 के बाद की बात करें तो दो हज़ार एक सौ, two thousand one hundred ninety seven events मतलब इंसिडेंट्स हुए। और जो 4 साल हैं मतलब दो तीन सौ सत्तर हटने के बाद की आप बात करें तो 70% टेररिस्ट जो इवेंट्स हैं या इंसिडेंट्स हैं उसमें कमी आई है। बहुत बड़ा बदलाव है वहाँ के लिए। वहाँ जिस तरह का माहौल था, मैं तो बहुत ज़्यादा कवर किया है, जिस तरह से जो फैमिलीज़ जिनके बच्चे जो है या फिर जिनके जो रिश्तेदार हैं वो टेररिस्ट इवेंट्स में मारे जाते थे, उनकी मानसिक हालत क्या होती थी वो भी मैंने देखा है। वहाँ पे किस तरह से माहौल था
नहीं सर, बार बार फ्रिस्किंग होना ये भी किसी ट्रॉमा से कम नहीं है।
और वो फ्रिस्किंग बड़ी ही बहुत ही बुरी तरह से होती थी। देखिए, उसमें बड़ा प्रोटोकॉल था कि आप जब गाड़ी लेके जाते हैं तो आपको रात में अगर जा रहे हैं तो गाड़ी की लाइट डिम करनी पड़ती थी, फिर आपको हाथ उठा के बाहर आना पड़ता था, फिर घूमना पड़ता था, आपके ऊपर बंदूक तनी हुई होती थी, आपको फ्रिस्क किया जाता पूरा। इस तरह का माहौल था। बहुत चेंज हुआ है कश्मीर और वहाँ के लोगों के लिए बहुत ही सुखद अनुभव है ये। और बीजेपी के लिए अगर ख़ास तौर से मैं बात करूँ तो बीजेपी के लिए 2014 और 2019 में क्या बदलाव आया है। आप अगर पिछला चुनाव देखें तो 2014 से 2019 में 12% जो वोट शेयर है वो बीजेपी का जम्मू कश्मीर में बढ़ा है। तो एक बहुत ज़्यादा जो लगाव बीजेपी के लिए कश्मीर में देखा जा रहा है, जम्मू कश्मीर में देखा जा रहा है, वो भी दिखाई देता है। 3 सीटें आप जो है 6 में से जम्मू कश्मीर में जीत चुके हैं, लद्दाख भी उसमें मिला लें तो। और दूसरा देखिए, ये तो सारी पॉलिटिक्स है, लेकिन वहाँ पे जो यंगस्टर्स हैं उनके लिए जिस तरह का बदलाव है, वहाँ पे जिस तरह से स्टार्टअप्स उभर के आ रहे हैं जम्मू कश्मीर से, वो अपने आप में देखने वाली बात है।
बिल्कुल।
जिस तरह से वहाँ के लोग जो है बाहर जो है व्यापार कर पा रहे हैं, वो बड़ी बात है। तो ये सारे जो सुखद अनुभव वहाँ दिखाई देते हैं, वो बदलाव का चेहरा है जम्मू कश्मीर का जो कि हमें दिखाई दे रहा है।
अ, अ, समीर जी, इससे पहले कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बोले, <clears throat> क्योंकि वो तो वहां से एक बिग पिक्चर जो है आज अ, पूरे देश में और देश ही नहीं बल्कि एक नया नैरेटिव पूरी दुनिया में जाएगा।
वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो कहते हैं कि 140 करोड़ देशवासी उनका परिवार है, और जब वो 140 करोड़ देशवासी की बात करते हैं तो उसमें कश्मीर की जनता भी आती है, वो कश्मीरी भी आते हैं, जिसके लिए कभी कांग्रेस के बड़े नेता रहे सोज साहब ये कहते थे कि अगर कश्मीरियों को मौका मिलेगा तो वो <clears throat> भारत नहीं बल्कि पाकिस्तान की सरपरस्ती पसंद करेगा। आज वो कश्मीरी भी कतारबद्ध होकर खुद लगे हुए हैं मोदी को सुनने के लिए।
निश्चित रूप से देखिए, जब 2014 में नरेंद्र मोदी ने देश की बागडोर संभाली तब प्रधानमंत्री <clears throat> मोदी ने अपने दूसरे संबोधन में कहा था कि देश के अंदर बहुत बड़े बड़े गड्ढे हैं और बहुत बड़े ऐतिहासिक भूले हुए हैं जिसे हमें सुधारना है और भारतीय जनता पार्टी जिसे सुधारेगी। मुझे लग रहा है उस समय प्रधानमंत्री मोदी ने संकेत दे दिया था कि जवाहरलाल नेहरू ने जो जम्मू कश्मीर को लेकर artical 370 को लेकर जो ऐतिहासिक भूल की थी उसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सुधारने वाले हैं। और प्रधानमंत्री मोदी ने 5 अगस्त 2019 को उस ऐतिहासिक भूल को सुधारा था और मुझे लग रहा है उसके बाद जम्मू कश्मीर में एक पहला सवेरा हुआ था और उसके बाद से आप देखिए जिस तरीके से वहाँ केंद्र सरकार ने लगातार विकास की परियोजना लागू की, केंद्र से पैसा गया और जो केंद्र से पैसा गया वह जमीनी स्तर पर लोगों की मदद करने के लिए, सहूलियत देने के लिए, एजुकेशन इंस्टीट्यूट बनाने के लिए, हेल्थ के लिए, वहाँ पर उद्योग धंधे विकसित करने के लिए, लोगों को छोटे छोटे व्यवसाय करने के लिए इस्तेमाल हुआ। इसके पहले केंद्र से जो पैसा जाता था वह दो परिवारों के लिए, एक अब्दुल्ला परिवार और एक महबूबा परिवार के हिस्से में आता था और वो अपने परिवार के आगे बढ़ाने के लिए, अपने लोगों को बढ़ाने के लिए उस पैसों का इस्तेमाल करते थे। मुझे लग रहा है कि यह फर्क जम्मू कश्मीर की जनता ने देखा और अब जब प्रधानमंत्री मोदी वहां लगातार पांच साल से केंद्र की सारी योजनाएं वहां जमीनी स्तर पर जारी है और लोग भी अब जो अमूलचूर परिवर्तन वहां महसूस कर रहे हैं, अकल्पनीय परिवर्तन वहां के लोग महसूस कर रहे हैं, वो कल्पना नहीं कर सकते थे कि जम्मू कश्मीर में इस तरह का विकास हो सकता है, कोई इस तरह का प्रशासन दे सकता है कि उनकी मूलभूत जो सुविधाएं, जो मूलभूत आवश्यकता है उसे पूरा करने वाला कोई प्रशासक आएगा। मुझे लग रहा है वो इस बात को समझ रहे हैं।
सुबीर जी, अब अगर मैं ये कहूंगी कि प्रधानमंत्री मोदी बोलते हैं मोदी है तो मुमकिन है, ये मोदी की गारंटी है, तो हो सकता है कुछ लोगों को लगे कि भाई ये बीजेपी की बात क्यों कर रही है, लेकिन जो मुमकिन होता हुआ नजर आ रहा है उसे इग्नोर कैसे किया जा सकता है। और सबसे बड़ी बात हर्षवर्धन जी, जो लोग ये कहते हैं कि मुसलमान जो है कभी मोदी के साथ खड़ा नहीं होगा, आज जो इतनी बड़ी आबादी वहां पर बैठी हुई है, जो कश्मीरी वहां पर मोदी को सुनने के लिए बैठे हुए, ये कौन है?
देखिए, मुझे लगता है कि सबसे पहले जिसको हम कहते हैं ना कि दुनिया में कोई सिद्धांत नहीं काम करता है, स्वार्थ का सिद्धांत काम करता है। ये बाकी कुछ उसके बाद होता है। अपना पेट भरा हुआ है क्या, अपनी स्थिति ठीक है क्या, अपने घर में स्थितियां ठीक हो रही, कमाई थोड़ी ठीक है क्या, हमारे बच्चे पढ़ सकते हैं क्या। और वहां तो सबसे खतरनाक स्थिति थी, उनके घर का बच्चा कब आतंकवादी बना दिया जाएगा, कब देश के खिलाफ खड़ा कर दिया जाएगा, उनको पता ही नहीं होता था। वो काम नरेंद्र मोदी ने करके दिखाया है। और देखिए, हम लोग चूंकि अब हो गया तो उसको बस इतने भर से बात हो जाती है कि 370 खत्म हो गया, बिना गोली चले, बिना एक भी व्यक्ति की जान गए। और उसके बाद से एक जो अभी समीर जी ने कहा ना, देश को जानना चाहिए कि तेरह प्रतिशत आबादी वाला राज्य अगर उस लिहाज से कहें तो बजट उसके मुकाबले मतलब एक तेरह गुना ज्यादा होना चाहिए यूपी का, लेकिन उल्टा होता था। और कमाल की बात यह कि वहां के बजट की ऑडिटिंग नहीं होती थी, वो तो स्वर्ग हो जाना चाहिए था। मतलब हम कहते हैं ना कि धरती पर वो स्वर्ग है, वो सचमुच का स्वर्ग हो जाना चाहिए था, लेकिन उसके बावजूद ग्रामीण इलाकों में, पहाड़ी इलाकों में, श्रीनगर जम्मू के जो सुदूर इलाके हैं, वहां बिजली नहीं पहुंची। वहां सड़क की बात कोई करने वाला नहीं था। महिलाएं, बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग सब किसी किसी तरह से जाते थे या खच्चर या पालकी दूसरी तरह से जाते थे। उन जगहों पर जहां जिसको हम कहते हैं ना कि देश को एक करते हैं, लेकिन इस देश में वही एक हिस्सा कटा हुआ है, ना वहां रेलवे लाइन थी, ना वहां सड़क के रास्ते जा सकते थे, और जो टनल भी थी वो रास्ते में आ, साल के तीन से चार महीने बंद हो जाया करती थी। तो मुझे लगता है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर का काम है, जो लोगों के जीवन बदलने का काम है, आपको वहां बड़ी बड़ी होर्डिंग दिख जाएंगी कि इस गांव में भी अब बिजली पहुंच गई, अब तो सारे गांवों में पहुंच गई है, लेकिन ये पिछले 2014 के बाद से 10 सालों में जम्मू कश्मीर के लोगों की मूलभूत सुविधाएं बदली हैं। और वहां हिंदू मुसलमान नहीं होता है भाई, हर जगह आप वही देखेंगे तो मुश्किल होगी आपको।
और, और जो आप कह रहे हैं ना कि जो व्यक्ति देखता है सबसे पहले अपना हित देखता है, अपना स्वार्थ <clears throat> देखता है और वही लाभार्थी बनाता है। लाभार्थियों का एक बड़ा वोट बैंक कैसे बनता है? जब लाभ उन तक पहुंचेगा तभी ना वो मोदी के होंगे और तभी मोदी उनके होंगे। कुछ लाभार्थियों से इस वक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बातचीत कर रहे हैं, जरा पहले वो झलक भी हम देख लेते हैं।
भी बहुत खुश हो गए, मैं भी मोटिवेशन से फुल ऑफ पावर हो गया कि मुझे साठ हजार रुपए मिले। और धीरे धीरे करके ये सफर मैंने सर आगे लिया और धीरे धीरे करके मैंने 200 बॉक्स अपना कायम किए। वो 200 बॉक्स कैसे हो गए? मैंने उस टाइम पे एक सहारा लिया पीएमईजीपी का। पीएमईजीपी के तौर मुझे पांच लाख रुपए मिले और मैंने अपना एक कारोबार बढ़ाया। और 2020 में मैंने सर अपनी वेबसाइट खोली और वेबसाइट खोलने के बाद धीरे धीरे मेरा एक बड़ा ब्रांड बन गया। और ब्रांड बनने के बाद हमने ऑनलाइन हजारों केजीज के शहद भेजे। मेरी वेबसाइट पे 2023 में 5000 केजी शहद बिके हैं। और धीरे धीरे करके ये सफर आगे बढ़ा सर। मैंने 2000 मधुमक्खी के बक्से बना लिए और मेरे साथ मैंने अकेला ही काम नहीं किया, मैंने सोचा।
अब जरा आप उन पॉलिटिकल लीडर्स के उन बयानों को याद करें कि धारा 370 कभी हट नहीं सकती। उन पॉलिटिकल लीडर्स के बयानों को याद करें जो ये कहते हैं कि कश्मीर में अगर शांति चाहिए तो जरा पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से बात करें तब कश्मीर में शांति मुहाल हो पाएगी। आज देखिए वहां के युवा ये कह रहे हैं कि वो अपनी वेबसाइट लॉन्च करके वहां से अपनी इनकम सोर्स जनरेट कर रहे हैं, वो कैसे आत्मनिर्भर बन रहे हैं। और ये कश्मीर के युवा हैं, खुद अपनी जुबानी अपने विकास की कहानी बता रहे हैं। हमारी चर्चा यहाँ स्टूडियो में लगातार जारी रहेगी। एक छोटा सा आ, चलिए ब्रेक पर जाने से पहले एक बार फिर आपको सुनवाते हैं क्या कहा इन कश्मीरियों ने।
हमें दिक्कत होती थी पहले जब एग्जीबिशंस में जाते थे, एक लाख रुपए जेब में कैसे से घूमते थे सर, क्योंकि आज हमारा यूपीआई सिस्टम है, आजकल हमारी 98% पेमेंट डिजिटली हो रही है। तो डिजिटली ट्रांसफॉर्म होने के बाद सर उसके साथ हम भी आगे बढ़े, देश के साथ हम भी सर आगे बढ़े। Thanks sir.
नाजिम जी, जब पढ़ाई करते थे तब क्या सपना था?
सर जिस टाइम पे मैं दसवीं जमात में था तो मेरा सपना, पहले घर वाले मुझे बोलते थे आप डॉक्टर बनो, आप इंजीनियर बनो, तो मैंने घर वालों का मैं नहीं सुनता था। मैंने सोचा सर मैं अपना दिल का सुनूंगा। तो मैं जब दो बक्सों के पास गया था तो मैंने सोचा नहीं, मुझे डॉक्टर और इंजीनियर में इंटरेस्ट नहीं है, जो मुझे खुद लगे मैं वो करूंगा। और धीरे धीरे के सर करके मैंने अपना मधुमक्खी का काम संभाला।
नाजिम जी, परिवार आपकी क्षमता को जानता था, आप डॉक्टर बन सकते थे, लेकिन आपने वो रास्ता नहीं चुना और आपने एक प्रकार से स्वीट रिवॉल्यूशन, हमने ग्रीन रिवॉल्यूशन सुना है, हमने व्हाइट रिवॉल्यूशन सुना है, आज मेरा कश्मीर नाजिम जैसे युवाओं के कारण स्वीट रिवॉल्यूशन का नेतृत्व कर रहा है। बहुत बहुत बधाई। अच्छा नाजिम जी, आपकी इस पहल में जैसा आपने बनाया, सरकार की योजनाएं रही, लेकिन शुरुआत में शायद सरकार में योजनाओं का लाभ लेने में दिक्कत आई होगी या सरलता से आपको समझ आया, मिलता गया?
सर 2018 की बात अगर मैं करूं।